हेलो दोस्तों, ये क्विक इमरजेंसी अपडेट है। bitcoin का प्राइस दोबारा से बयालीस हज़ार डॉलर पे आ गया है। पूरी Cryptocurrency मार्केट पैनिक के अंदर है, लेकिन इसका सहरा जो जा रहा है दोबारा से चाइना पे। पिछले हफ्ते एवरग्रांड कंपनी जो थी उसने परेशान करके रखा, नाक में दम करके रखा, और अब जो चाइना का सेंट्रल बैंक है उसकी स्टेटमेंट आई है, क्वेश्चन आंसर वेबसाइट पे पोस्ट हुए हैं। उसके अंदर जो सेंट्रल बैंक है पीपल्स बैंक ऑफ चाइना, उन्होंने जो है बोला है जी Cryptocurrency जो है रिलेटेड एक्टिविटीज़ वो इलीगल हैं यहाँ पे चाइना के अंदर। और यहाँ पे क्या कहना है कि services offering trading, order matching, token issuance and derivatives, यानी कि फ्यूचर ट्रेडिंग आप कह लीजिए, वर्चुअल करेंसीज की आर स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड, यानी कि चाइना के अंदर वो बैन है। लेकिन इसमें नया क्या है? वहाँ पे होल्ड करना तो हमें पता था कर सकते हो, लेकिन ये सब चीज़ें तो पहले से ही वहाँ बैन थी। नया क्या है मुझे समझ नहीं आ रहा। पिछले पाँच साल से हम लगातार ऐसी स्टेटमेंट सुनते हैं और मार्केट में इसकी वजह से हमें पैनिक देखने को मिलता है और वही दोबारा से मिल रहा है, क्योंकि नया आम आदमी को पता नहीं होता, उसको लगता है चाइना एक बहुत बड़ी कंट्री है तो अगर वो कुछ कर रहा है तो वहाँ से इम्पैक्ट Cryptocurrency पे पड़ता है। और यही चीज़ हम अभी फ़िलहाल देखने को मिल रहे हैं। ऐसा लगता है कि चाइना खुद जो है मार्केट में पैनिक फैला के डिप में बाइंग कर रहा है। और यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट जो बात है समझने की, ओवरसीज़ जो बाहर के Cryptocurrency Exchanges हैं जो सर्विस दे रहे हैं मेनलैंड चाइना के अंदर, वो इलीगल कहलाया जाएगा, इलीगल है उनके हिसाब से। साथ के साथ में एक और इंपॉर्टेंट जो बात निकल के आई, फंड निकल के आ रहा है कि चाइनीज़ गवर्नमेंट ने एक डॉक्यूमेंट, डिटेल डॉक्यूमेंट जो है रिलीज़ किया है crack down on cryptocurrency mining, और यानी Cryptocurrency mining के लिए भी सारी चीज़ें कहानी ख़राब करने की बात हो रही है। और इसकी वजह से हमें फ़िलहाल जो है मार्केट के अंदर पैनिक देखने को मिल रहा है Cryptocurrency मार्केट के अंदर। और चाइना ने ये पहली बार नहीं किया, चाइना ने पहले भी कई बार ऐसी चीज़ें की हैं और इसकी वजह से लोगों को परेशानी हुई है। ये सब चीज़ें टेम्परेरी हैं, लेकिन जब भी कोई भी ऐसी बात होती है इससे हमें मार्केट में पैनिक देखने को मिलता है और वो ही हमें अभी भी देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर आपने हमारी कल की वीडियो देखी होगी जब मैंने आप बनाई थी quick update crypto is back but don't do mistake, इसका मतलब क्या था? इसका मतलब यही था जब मार्केट पंप करती है तो आप अगर शॉर्ट टर्म ट्रेडर हो तो इसका फ़ायदा उठाना चाहिए और प्रॉफिट बुक करते रहना चाहिए। I don't know आप वीडियो देखते हो, फॉलो करते हो कि नहीं करते हो, कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी अपडेट हो आपको फटाफट मिलती रहे, और Twitter Telegram को भी फॉलो कर लीजिए। बहुत सारी अपडेट्स होती हैं जो हम वहाँ करते रहते हैं, कई बार यहाँ पे वीडियो बनाते हुए मिस हो जाती हैं। तो ये तो थी पिक्चर की इसकी वजह से हमें पैनिक देखने को मिल रहा है। क्या यहाँ पे अब bitcoin का टेक्निकली क्या लगता है वो भी आपको समझा देते हैं। दोस्तों ऑलमोस्ट चालीस चालीस हज़ार आठ सौ डॉलर पे, जो कि इसका हंड्रेड दिन का मूविंग एवरेज था जब पीछे मार्केट क्रैश करी थी, वहाँ पे इसको सपोर्ट मिली और वहाँ से ये दोबारा से पैंतालीस हज़ार डॉलर पे पहुँच गया। और पैंतालीस हज़ार डॉलर से हमने सीधा तीन हज़ार डॉलर का दोबारे से डंप देखा, ये चाइना की फड के बाद, चाइना की न्यूज़ के बाद में। अगर मैं टेक्निकली बात करता हूँ तो forty two thousand six hundred, five hundred इसको एक सपोर्ट मिलनी चाहिए। अगर मैं फिबोनाची की गोल्डन रेशियो की कैलकुलेशन लेता हूँ, अगर नहीं मिलती है तो फिर इसको जो हंड्रेड मूविंग एवरेजेस है उसकी जो लाइन है ये ब्लू वाली, वहाँ इसको सपोर्ट मिलनी चाहिए, जो कि लगभग आती है forty eight thousand eight hundred dollar पे। और उम्मीद करता हूँ यहाँ इसको सपोर्ट मिलेगी। अगर यहाँ पे ऊपर क्लोज करता है तो दोबारा से इसको जो रेजिस्टेंस मिलता है वो फोर्टी फोर थाउजेंड डॉलर्स है। और उसके बाद में ये जो रेड लाइन है, ये जो दो सौ दिन का मूविंग एवरेज है, वो इसको एक रेजिस्टेंस है और अल्टीमेट रेजिस्टेंस है छियालीस हज़ार छः सौ। अब इमीडिएटली अगर मैं बात करता हूँ तो टेम्परेरी हो सकता है ये जो येलो लाइन दिख रही है जो कि हंड्रेड ई एम ए है, वो भी इसके लिए एक रेजिस्टेंस हो सकता है। लेकिन टाइम कितना लगता है इस न्यूज़ को डाइजेस्ट होने में, वो देखना बड़ा मैटर करता है, क्योंकि कई बार ऐसी न्यूज़ की वजह से हमें हफ्ता दस दिन पंद्रह दिन तक ये न्यूज़ भूनती रहती है। और अब रात को आज जब यूरोपियन और वेस्टर्न मार्केट जब खुलेगी, अमेरिकन मार्केट खुलेगी, वो इस पर कैसे रिएक्ट करती है, क्या वो और नीचे ले जाते हैं ताकि और माल बटोर सकें या इसको ऊपर ले जाते हैं, वो भी देखना बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा। बाकी अगर overall crypto currency market coins की बात करें दोस्तों, जब भी मार्केट ऐसी होती है तो शाम का वेट ज़रूर कीजिएगा, जब यूरोपियन और वेस्टर्न मार्केट जब खुलेंगी, अमेरिकन मार्केट खुलेंगी, और अगर वो डंप करते हैं तो दस पंद्रह परसेंट, जैसा कि हमने एक वीडियो बनाई थी कि डिप बाइंग की स्ट्रेटजी आपकी क्या होनी चाहिए, दस पंद्रह परसेंट बीस परसेंट कुछ भी गिरता है तो हमें एडवांटेज मिलती है कि पाँच दस परसेंट दोबारा से बाउंस बैक कर जाए और हम जो है उसका फ़ायदा उठा के यहाँ पे प्रॉफिट डिप बाइंग में कमा सकें। तो वेट करना है, ऐसा नहीं है कि अभी मार्केट एकदम से थोड़ी सी गिर गई कि हम यहाँ पे एंट्री ले लें। और आपको पता है डिप बाइंग स्ट्रेटजी के बारे में हमने बताया भी था कि प्रॉफिट भी बुक करते चलो, लेकिन जब नीचे आता है तो एकदम से बाय नहीं करना, थोड़ा थोड़ा करके एक्यूमुलेट करना है। और फिर जब आपको लगे ताकि आपकी चीज़ जो भी आप कॉइन खरीद रहे हो वो एवरेज आउट हो सके और जब अल्टीमेटली बढ़े तो आप इस चीज़ का फ़ायदा उठा सकें। बाकी अभी जो है सजेशन यही रहेगी, bitcoin आज शाम को कैसे रिएक्ट करता है उसको देखना मत भूलिएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काम की लगी होगी, पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। अभी के लिए मैं विदा लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज, थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।